हाय दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मुझसे जुड़ने के लिए तुरंत कर लीजिए, जिससे कि आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन आप तक आसानी से पहुंचती रहे। तो सबसे पहले तो हमें ज़रूरत होगी कुछ इस तरह से एक बड़े बर्तन में हम लेंगे कुछ एक कटोरी या कप से नाप कर ये चावल का आटा है। तो मैंने यहाँ चावल का आटा लिया है। अब इसमें हम पानी डालेंगे। चावल का आटा हमने एक कप लिया है तो पानी डालेंगे हम दो कप। अगर आप कटोरी से, ग्लास से, कप से, जिस भी चीज़ से नाप रहे हैं तो जितना आटा लें उसका दो गुना पानी इसमें डालें। हमें इसका बिल्कुल पतला बैटर बनाना है और विस्कर से या चम्मच की मदद से आप अच्छे से इसको घोल लीजिए। मैं थोड़ा ज़्यादा बना रही हूँ तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा और लिया है, लेकिन मैं उसी के अकॉर्डिंग पानी भी इसमें मिलाऊँगी। तो आप कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होइएगा, इसको गाढ़ा नहीं होना चाहिए किसी भी हालत में। जितना आप बैटर सॉरी आटा लें चावल का, उसका डबल क्वांटिटी में आपको पानी डालना है। बस आप इस बिल्कुल भी घबराइए मत कि इतना पतला बैटर है तो कैसे बनेंगे। तो अगर आपने पहले कभी बनाए होंगे तो आप ज़रूर जानते होंगे कि ये किस तरह से बनते हैं। तो हम आज स्टीम करके बनाएंगे। और ये कंसिस्टेंसी अभी मेरी थोड़ी सी गाढ़ी है, मैं इसमें और थोड़ा पानी डालूँगी। जितना डाला था उसका और एक दो गुना तक पानी। अब मैंने यहाँ पर एक इस तरह की थाली ली हुई है। एक्चुअली आप ये पापड़ कितना भी बड़ा भी बना सकते हैं और लेकिन बाद में फ्राई करने के टाइम पर आप उनको टुकड़ों में तोड़ सकते हैं और तोड़कर फ्राई कर सकते हैं, क्योंकि इस मेथड में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है बनाने में। तो अगर आप छोटे-छोटे बनाएंगे तो काफ़ी टाइम लग सकता है, इसलिए अब एक स्टीमर तैयार करेंगे। तब तक चावल के घोल को हमने 10 मिनट के लिए छोड़ दिया है। स्टीमर इस तरह का होना चाहिए। मैं कढ़ाई ले रही हूँ जिससे कि ये बर्तन इसमें फिट आ जाए। अब कुछ पानी डालेंगे और पानी उबलने देंगे हम। पानी देखिए मैंने आधा कढ़ाई ही लिया है। अब ढक अब बनाने से पहले एक बार इस मिक्स मिश्रण को हम, जो बैटर है हमारे पास, इसको अच्छे से एक बार मिला लेंगे, अदरवाइज़ चावल नीचे बैठ जाता है, पानी पानी ऊपर रह जाता है। बनाने से तुरंत पहले हम नमक मिलाएंगे इसमें, और आप इसमें जीरा भी डाल सकते हैं पसंद करते हों तो, अगर नहीं पसंद करते तो ना डालें। तो मैंने इसमें थोड़ा सा जीरा भी मिला दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस तरह से देख रहे हैं ये कितना पतला है, बिल्कुल पानी जैसा। अब इस तरह के एक चम्मच की गहरे चमचे की हमें ज़रूरत होगी। आप देख रहे हैं पानी अच्छे से बॉयल होने लगा है, तो मैंने ये थाली ली थी जो बड़ी सी, इसको रख दिया है ग्रीस करने के लिए इसके ऊपर। अब जैसे ही थाली को रख दिया है, अब थाली के ऊपर हम बैटर लेकर चम्मच की मदद से आधा चम्मच इसमें डालेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से इतना पतला है, इसी वजह से आपके जो पापड़ हैं वो काफ़ी पतले बनकर तैयार होंगे। और आप इसको चम्मच की मदद से फैला भी सकते हैं और पतला कर सकते हैं।
लेकिन ये काम आपको जल्दी से करना है क्योंकि इसके बाद हमें ढकना भी है और ढककर हमें इसको दो मिनट के लिए पकाना है, जिससे कि चावल बिल्कुल भी कच्चे ना रहें। अगर चावल थोड़े से भी कच्चे रह जाएँगे तो पापड़ आपके अच्छे से कुरकुरे और मुलायम नहीं बनेंगे। ये देखिए, मैंने ढक दिया है इसको ढक्कन से। अब ये कुछ इस तरह का हो गया है, देख रहे हैं आप, इस साइड से भी आप बहुत अच्छे से निकल गया है। लेकिन ये थोड़ा सा मोटा हो गया है क्योंकि ये बर्तन बड़ा है और बीच में से ये थोड़ा सा गहरा भी है तो ये पापड़ थोड़ा मोटा हो गया है। अब नीचे उतार कर इसको चाकू की मदद से, ये देखिए, इस तरह से चाकू की मदद से इसको निकाल लेंगे और अब हम इसको एक प्लेट में अलग रख लेंगे और धूप में हमें सिखा, सुखाना है इसको कड़ी धूप में दो से तीन या चार दिन तक, जब तक ये अच्छे से सूख ना जाए। अब मैं दूसरा मेथड आपको बता रही हूँ। मैंने यहाँ पर एक भगोना पैन या एक बर्तन इस तरह का लिया है, सॉस पैन जिसको बोलते हैं। उसमें मैंने एक छोटी प्लेट लगाई हुई है, आप देख रहे हैं। अगर आपके पास कढ़ाई या उस तरह का कुछ भी ढक्कन नहीं है तो आप इस तरह से बनाइए, छोटी प्लेट लीजिए और प्लेट में पूरा फैला दीजिए आसानी से। ये देख रहे हैं, प्लेट में मैंने तेल लगाया हुआ है, तेल आप ज़रूर लगाएं, अदरवाइज़ निकालने में प्रॉब्लम होगी। अब इसे भी ढक देंगे दो मिनट के लिए। ये देखिए, इसको बराबर कर दिया है। अब दो मिनट के लिए ढक देंगे और फ्लेम को स्लो या मीडियम आप कर सकते हैं। दो से ढाई मिनट इसको पकने देंगे। दो से ढाई मिनट बाद हम देखेंगे कि पापड़ का कलर बदल गया है तो इसे नीचे उतार लूँगी मैं। नीचे उतारने के बाद उसी मेथड में फिर से मैं चाकू की मदद से, आप देख रहे हैं ये वाला पापड़ काफ़ी पतला बना है, ये बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। और किनारे से अलग करते हुए इस तरह से निकल आएगा और बस जिस भी चीज़ में आप सुखा रहे हैं उसमें डालकर आप फैला दीजिए और इनको सुखा लीजिए धूप में। इसी तरह से सारे पापड़ बना लीजिए। ये देखिए पापड़ सूखने के बाद कुछ इस तरह के होकर तैयार हुए हैं। ये बिल्कुल अब अच्छी तरह से सूख चुके हैं पापड़। तो चलिए मैं आपको तल कर बताती हूँ। तो मेरे पास कुछ यूज्ड ऑयल रखा हुआ है कढ़ाई में, तो मैं आपको एक पापड़ तल कर दिखा देती हूँ, एक या दो, कि कैसे ये बने हैं। ये देख रहे हैं आप, बहुत ही ज़्यादा गर्म तेल होना चाहिए इनके लिए, जिससे कि ये तुरंत डालते ही अच्छे से फूल जाएं। अगर तेल कम गर्म रहेगा तो आपके ये पापड़ बहुत ही ज़्यादा टाइट तल कर तैयार होंगे। ये बहुत ही ये क्रिस्पी और चिप्स की तरह एकदम सॉफ्ट नहीं होंगे। ये देख रहे हैं आप कितने अच्छे से ये बिल्कुल फूल जा रहे हैं, परफेक्ट एकदम बनकर तैयार हैं, बहुत ही स्वादिष्ट। तो उम्मीद करती हूँ video pasand आया होगा, तो like ज़रूर कर दीजिएगा।